दोस्तों, आज मैं आपको Recent button के बारे में बताने वाला हूँ। आप जो Recent button का यूज करते हैं तो इसके लिए आप इस तरह से यूज करते होंगे केवल बस क्लोज करने के लिए। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Recent button का यूज किस किस तरीके से कर सकते हैं और इसके कितने यूज हैं। आप इसके बारे में सारे यूज जब जान जाएंगे तो आप चौंक जाएंगे कि इसके भी इतने यूज हैं। तो चलिए हम बिना देर के हुए video को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको पहला सेटिंग बताते हैं कि जैसे ही हम इसको टच करते हैं तो क्या होता है, ये हमारा सारा ऐप क्लोज हो जाता है। फिर हम जो भी चलाना चाहते हैं चलाते हैं। तो इसके लिए हम जो भी ऐप को चलाना चाहते हैं, तो जैसे हमने ये सेटिंग वाला है, हम इसे चलाना चाहते हैं ये फिर तो इसे हम क्या करेंगे, अगर हम इसे लॉक करना चाहते हैं, जैसे हम यहाँ पे जैसे हम क्लिक पे टच करेंगे तो क्या होगा, हमारा सारा ऐप यहाँ से हट जाएगा। तो लेकिन हम चाहते हैं कि ये सारा ऐप यहाँ से हट जाए, लेकिन जो हम ऐप को खुला हुआ चाहते हैं कि ये ऐप खुला ही रहे, तो इसके लिए हम इसको टच करेंगे और नीचे की तरफ थोड़ा स्वाइप करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है लॉक का, तो हम इस तरह से इसे लॉक कर देंगे। लॉक करने से क्या होगा दोस्तों, चलिए हम आपको दिखाते हैं। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए सारा ऐप हट गया, लेकिन जैसे हम यहाँ पे Recent button पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये वाला ऐप रह गया। तो इस तरह से क्या होगा दोस्तों, जैसे आप कोई भी मोबाइल में ऐप चला रहे हैं, चलाते चलाते सारा रिसेंट भर जाता है, लेकिन उसमें से कुछ खास होता है जो कि आपको उसमें वर्क करना होता है, उसे काम करना होता है, तो आप उसे लॉक करके रख सकते हैं। और फिर दोबारा से अनलॉक करने के लिए इसे क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे और यहाँ पे लॉक का बटन है तो इसे टच कर देंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा। देखिए यहाँ से लॉक का बटन हट गया। तो इस तरह से आप अपने रिसेंट ऐप को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए हम दूसरा सेटिंग बताते हैं। तो अभी हमारे रिसेंट में सिर्फ एक ही ऐप है, तो हम इसे और दो तीन मोबाइल को खोल लेते हैं, दो तीन चीज़ को खोल लेते हैं। प्ले स्टोर को खोल लिए, इस तरह से तीन चार Recent button को हमने खोल लिया। खोलने के बाद कैलेंडर को खोल लिया। इस तरह से देखिए हमारा रिसेंट में तीन चार ऐप अभी हो गया। तो इस तरह से क्या करेंगे, जैसे हमको जो भी ऐप्स को हम चाहते हैं कि एक सिंगल मोबाइल है मेरा और इसमें हम डबल ऐप्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो इसके लिए क्या करेंगे, जैसे देखिए मेरा प्ले स्टोर है तो हम प्ले स्टोर को टच करेंगे और नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे तो इसमें एक ऑप्शन है Split Split screen का। तो हम इसे जैसे ही टच करेंगे तो देखिए हमारा ये दो हिस्सों में स्क्रीन बढ़ गया। एक में हम प्ले स्टोर को यूज कर सकते हैं और दूसरा में हम गूगल चला सकते हैं, कुछ भी चला सकते हैं। इस तरह से आप कोई भी स्क्रीन को पकड़ के यहाँ से बड़ा और छोटा कर सकते हैं। जैसे वहाँ से गूगल स्टोर चला रहे हैं तो वहाँ से गूगल स्टोर चला सकते हैं और नीचे ऊपर प्ले स्टोर चला सकते हैं। इस तरह से चलिए हम आपको दिखाते हैं कि जैसे दूसरा लेके दिखाते हैं। जैसे ये मेरा यूट्यूब है और यूट्यूब को मैंने ओपन कर लिया और ओपन करने के बाद जैसे स्प्लिट पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये यूट्यूब है और नीचे की तरफ हम इसको स्वाइप किए और ये Split screen है, तो हम इसको टच करके रखें तो इस तरह से हमारा ऊपर पे यूट्यूब सॉन्ग भी चलेगा। कोई भी सॉन्ग हम यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। देखिए हम सर्च करके दिखाते हैं आपको, सॉन्ग हम सर्च कर दिए और इस तरह से हमारा यहाँ से सॉन्ग भी चलता रहेगा। कोई भी सॉन्ग हम यहाँ से देख सकते हैं और यहाँ पे हम गूगल, फेसबुक, व्हाट्सएप कुछ भी चला सकते हैं। तो इस तरह से आप दो एक ही स्क्रीन पे दो काम एक साथ कर सकते हैं। इस तरह से हम चाहे तो यहाँ पे वीडियो देख सकते हैं, व्हाट्सएप चला सकते हैं, गूगल चला सकते हैं। देखिए, और आपको दोनों में से जो स्क्रीन को बड़ा छोटा रखना है रख सकते हैं। इस तरह से ये स्क्रीन बड़ा हो जाएगा और गूगल को बड़ा रखना चाहते हैं तो इसे आप बड़ा रख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको नेक्स्ट trick बताते हैं ये Recent button का। इसके लिए यहाँ पे देखिए ये Recent button यहाँ पे तीनों के तीनों शो कर रहा है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये वाला जो बैक बटन है वो इस साइड रहे और Recent button इस साइड रहे, तो आप इसके लिए सेटिंग में जाएंगे। चलिए हम इसे हटा देते हैं। सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है स्मार्ट एंड कन्वीनियंट का, तो हम इसे क्लिक कर लेंगे। और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है Navigation बटन्स, तो हम Navigation बटन्स को क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पे ये वाला भी ऑप्शन मेरे मोबाइल में शो कर रहा है। देख लीजिए, इस साइड Recent button है, बीच में होम बटन है और इस साइड बैक बटन है। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हमारे इस साइड बैक बटन हो तो हम ये नीचे वाले को जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा देखिए इस साइड बैक बटन हो गया। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल में भी आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार इस साइड या इस साइड रख सकते हैं बैक बटन को। तो चलिए दोस्तों, हम आपको नेक्स्ट सेटिंग बताते हैं। अगर आप चाहते हैं जैसे हमारे मोबाइल में ये Recent button, होम बटन और बैक बटन तीनों शो कर रहा है, लेकिन आप चाहते हैं कि ये तीनों बटन शो ना हो और आप गेस्चर से इस्तेमाल करें, तो चलिए हम आपको बताते हैं बिना बटन का भी हम सारे फंक्शन को यूज करेंगे। इसके लिए हम अपने सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद से हम स्मार्ट एंड कन्वीनियंट में जाएंगे और इसको क्लिक कर लेते हैं। और क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक Navigation button है, हम इसे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वर्चुअल की कैन बी हिडन। तो हम इसको जैसे ही ओपन कर देंगे, देखिए ये ओपन हो गया। तो हमारे पास यहाँ पे एक वर्चुअल की जो मेरा है यहाँ से वो हिडन हो गया और हम यहाँ पे स्वाइप अप गेस्चर देखिए यहाँ पे स्वाइप अप गेस्चर नेविगेशन लिखा हुआ है, तो हम इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये सारा ऑप्शन खुल जाएगा। देखिए दोस्तों इसमें लिखा हुआ है swipe up go to back. अगर हम इस साइड से यहाँ से अगर ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो बैक हो जाएगा, और अगर बीच से ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे सिंबल दिया हुआ है, बीच से ऊपर करेंगे तो हम होम स्क्रीन पे जाएंगे, और अगर बीच से ऊपर जाके वन सेकेंड होल्ड करेंगे तो हमारा Recent button खुल जाएगा। इस तरह से आप अपने मर्जी के अनुसार से यहाँ टू गेस्चर थ्री गेस्चर लिखा हुआ है। चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। जैसे हमने ये वाला ले लिया और हम इसे ओके कर दिए। ओके करने के बाद देखिए हमारा यहाँ से बटन, तीनों बटन हट गया है। अब देखिए यहाँ पे एक बार अच्छे से समझ लीजिए, अगर हम इस साइड से ऊपर की तरफ करेंगे तो बैक जाएंगे, और यहाँ से अगर ऊपर करेंगे तो होम बटन पे जाएंगे, और यहाँ से ऊपर जाके होल्ड कर देंगे तो हमारा रिसेंट ऐप खुल जाएगा। तो चलिए अभी हमें बैक कैसे करना, हमारा बैक बटन नहीं है, तो देखिए हम यहाँ से ऊपर किए तो ये बैक हो गया। देखिए यहाँ से अगर ऊपर करेंगे तो बैक हो जाएगा, और अगर यहाँ से अगर यहाँ से ऊपर करेंगे तो देखिए होम स्क्रीन आ गया। आप अच्छे से समझ लीजिए दोस्तों, जैसे इस साइड से अगर हम ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो बैक होगा। देखिए जैसे हम कोई भी चीज़ खोल लिए और ये ब्लूटूथ को खोल लिए, अगर हम अब बैक करना चाहते हैं तो उसको यहाँ से नीचे की तरफ स्क्रीन रखेंगे और ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो बैक हो जाएगा। और अगर हम चाहते हैं रिसेंट ऐप लाने के लिए Recent button, तो इसको नीचे की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे होल्ड कर देंगे तो देखिए हमारा ये रिसेंट ऐप खुल जाएगा। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल का रिसेंट ऐप खोल सकते हैं। और फिर चाहते हैं अगर होम स्क्रीन पे आना तो नीचे से ऊपर की तरफ ऐसे करेंगे और होम स्क्रीन पे आ जाएंगे।
दोस्तों ये सारे trick मैंने ओप्पो मोबाइल से बताया है, तो हो सकता है आपका मोबाइल कोई दूसरा हो तो उसमें सेटिंग थोड़ा सा अलग टाइप से हो। आप में अगर ये सेटिंग करने में दिक्कत हो रहा है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं आपको बता दूंगा कि ये सेटिंग कैसे करना है।
तो ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दें, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें, ताकि ऐसे ही आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे trick के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।